हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन बी के क्वेश्चन नंबर 20 के सॉल्यूशन के बारे में। क्वेश्चन नंबर, अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा है, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। साथ ही साथ TELEGRAM पे हमें अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसका भी लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। क्वेश्चन नंबर 20 दो पार्ट है, ए देखते हैं पहले। Out of para tolualdehyde and para nitrobenzaldehyde, which one is more reactive towards the nucleophilic addition reaction, why? देखो सिंपल सा रिएक्शन है ये, है ना। एक बार हम लोग बना लेते हैं, है ना, एक हम लोग बना लेते हैं, क्या है, पारा टोलू, है ना। एक टोलो दिया है, टोलो मतलब C S three group connected रहेगा, और ये कौन सा है, बेंजल्डिहाइड, है ना। टोलोडिहाइड मतलब ये हो गया क्या, सी एच ओ, है ना, एल्डिहाइड ग्रुप कनेक्टेड रहेगा, बाकी ये तो रहेगा ही, ठीक है। फिर उसके साथ साथ अगर आप इसमें देखो, इस केस में देखो तो यहाँ पर भी पारा आपको दिया है, ये सी एच ओ ग्रुप रहेगा, बेंजल्डिहाइड है, और यहाँ पर नाइट्रो ग्रुप है, यानी कि एन ओ टू ग्रुप रहेगा, बाकी ये वाला पार्ट तो आपका रहेगा ही, ठीक है। तो अगर आप देखो तो इस पे क्या है, out of the para tolualdehyde, ठीक है, और बेन पारा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड, ठीक है, which one is the more reactive toward a nucleophilic addition reaction. तो सिंपल फॉर्म में हमारे पास क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। तो ये न्यूक्लियोफाइल एक्चुअल में अटैक किधर करेगा, इलेक्ट्रो, ये जो इलेक्ट मतलब अटैक करता है, ये वहां अटैक करता है जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होता है वो क्या होता है, कम होता है। याद करो इससे पहले वाले क्वेश्चंस में हमने देखा था कि वहां पर इलेक्ट्रोफाइल करता था, इलेक्ट्रोफाइल कहाँ करता है, जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होता है, ठीक है। तो जहां पर क्या करेगा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगा वहां पर न्यूक्लियोफाइल आपको बहुत अच्छे तरीके से अटैक करता हुआ देखने को मिलेगा। और इलेक्-, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कहां होता है, जिससे कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो है वो कनेक्टेड रहे, क्या रहे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो है वो कनेक्टेड रहे, तो उस केस में हमें देखने को मिलेगा। अगर आप सी एच थ्री देखो तो ये तो है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन क्या है, डोनेटिंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, जिसके कारण इसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ये बढ़ा देगा, है ना, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा देगा। जबकि ये आप देखो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें एन ओ टू, तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, जिसके कारण इसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगा, घट जाएगा। बाकी ऊपर तो सी एच ओ, सी एच ओ यानी एल्डिहाइड ग्रुप कनेक्टेड है, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो हमारा ये एक्चुअल में कनेक्ट कहाँ करेगा, ये न्यूक्लियोफाइल जाकर अटैक कहाँ करेगा, तो ये अटैक करेगा सिंपल फॉर्म में ये यहाँ पर, that is para nitrobenzaldehyde. Reason क्या होगा, अगर सिंपल फॉर्म में अगर इसके हम लोग रीजन के बारे में बात करें तो आंसर में सिंपल फॉर्म में लिख देंगे कि, अ, लिखा था आउट ऑफ पारा, हाँ तो इस सिंपल फॉर्म में लिखेंगे para nitrobenzaldehyde is more reactive towards, uh, nucleophilic addition reaction, है ना, then compare to para tolu aldehyde, uh, aldehyde, uh, para tolu aldehyde, aldehyde, है ना, ये थोड़ा हो जाता है, ठीक है, समझ ही रहे हो। <laughs> क्यों, क्यों लिखोगे सिंपल फॉर्म में रीजन, क्योंकि नाइट्रो ग्रुप जो है वो एक क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है नेचर में, ठीक है, जिसके कारण आप ये भी लिख सकते हो कि इसके कारण, अ, due to presence of nitro group ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज कर देगा, जिसके कारण न्यूक्लियोफाइल जो है अच्छे तरीके से अटैक कर पाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ ये जो आपको दिख रहा है C H three electron donating group, इसके कारण क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट शो करता है, है ना, ये क्या करता है, प्लस आई इफेक्ट शो करता है, हाँ, और जबकि ये जो होगा हमारा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो सिंपल फॉर्म में ये हमारा क्या करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। तो ये सब आप लिखना चाहो तो बिल्कुल आप इसमें ऐड करके लिख सकते हो। I hope कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है, ठीक है। आ जाओ इसके बी पार्ट में आ जाओ। बी पार्ट में क्या दिया हुआ है, ठीक है, राइट द स्ट्रक्चर, ठीक है, स्ट्रक्चर हमें स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है of the product formed when acetone react with two four di night two four D N P reagent, है ना। रिएजेंट के बारे में हमें लिखा हुआ है टू फोर डाइनाइट्रोफिनॉल इसके साथ कंबाइन नहीं करता बल्कि इसके रिएजेंट के साथ कंबाइन करता है, ठीक है। चलो acetone सबसे पहले बना ले। acetone क्या होता है, acetone अगर आप देखो तो कुछ इस टाइप का होता है ना, C H three, C H three हो गया, ठीक है, ये सी हो गया, फिर ये भी सी एच थ्री हो गया, ठीक है, और यहाँ पर है ना कीटोन ग्रुप जो होता है सिंपल फॉर्म में ये रिएक्शन करेगा टू फोर डाइनाइट्रोफिनॉल के रिएजेंट के साथ, जो कि कौन सा होता है, रिएजेंट में हम लोग यूज करते थे टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्रोजीन, है ना, उसका यूज हम लोग करते थे। चलो उसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं तो ज्यादा अच्छे से आपको क्लियर समझ आएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा बेंजीन ग्रुप, है ना, टू फोर यानी कि यहाँ पर हमारे पास रहेगा सिंपल फॉर्म में एन, है ना, एन एच, और फिर इसके साथ रहेगा एन एच टू ग्रुप, है ना, एन एच टू ग्रुप, ठीक है। बाकी ये बेंजीन ग्रुप रहेगा हमारा, फिर टू फोर, है ना, यहाँ पर नाइट्रो ग्रुप रहेगा, that is N O two group, भाई लिखा जा एन ओ टू ग्रुप, और यहाँ पर भी रहेगा कौन सा, that is N O two group, है ना, या फिर इसी को आप ऐसे भी लिखते हो ना, ऐसे भी लिखते हो ओ टू एन ऐसा लिखते हो, ठीक है, तो वो आप देख लोगे, है ना। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये आपको हो गया। इसको आप क्या बोलते हो, इसके रिएजेंट को आप नाम देते हो that is two four D N H P, A, D N P H, sorry D N P H, है ना। इसका नाम क्या है, नाम क्या है बताओ, नाम होगा इसका टू फोर डाई नाइट्रोफिनाइल हाइड्रोजीन, है ना, है ना। तो सिंपल फॉर्म में ये आपको देखने को मिल रहा है। अब प्रोडक्ट किसका फॉर्मेशन करेगा, तो प्रोडक्ट मैं नीचे की तरफ बना दे रहा हूं, है ना, प्रोडक्ट मैं नीचे की तरफ बना दे रहा हूं, अब सिंपल फॉर्म में ये क्या करेगा, तो चलो देखो क्या हो गया सिंपल फॉर्म में। इसको थोड़ा पेंसिल को थोड़ा पतला कर देता हूँ, चलो ठीक है। ये देखो, ये देखो, ये जो आपको दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा है ऐसा, ठीक है। सबसे पहले NO2 के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं, NO2, यहाँ पर भी कोई छेड़छाड़ नहीं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर भी होगा इस टाइप से, इस टाइप से, है ना, या NO2 आप डायरेक्ट लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे मेनली लिखा रहता है तो मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या होगा, NH, इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं, ठीक है। फिर एक और N है, इसके साथ भी कोई छेड़छाड़ नहीं। अब आपका क्या होगा कि सिंपल फॉर्म में कीटोन ग्रुप जो है वो आपको यहाँ पर कंबाइन होता हुआ देखने को मिलेगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड बनाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री ग्रुप और यहाँ पर भी आ जाएगा कौन सा, that is C H three group, है ना, सी एच थ्री ग्रुप, ठीक है। तो इसका नाम क्या होगा सर, अगर नाम हम लोग लिखना चाहें तो इसका नाम क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये फॉर्मेशन करेगा टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन, ठीक है। लिख दे नाम क्या, लिख दे नाम क्या, two four, two four di nitro, है ना, टू फोर डाई नाइट्रोफिनाइल, फिनाइल, है ना, फिनाइल हाइड्राजोन, हाइड्रा, हाइड्राजोन, ठीक है, हाइड्राजोन। तो इस टाइप से सिंपल फॉर्म में इसका जो है आप सॉल्यूशन कर सकते हो। इसी को अगर आप देखोगे तो सिंपल फॉर्म में भी लिखा हुआ रहता है, ठीक है, यानी कि नॉर्मल स्ट्रक्चर भी इसका बना हुआ रहता है। तो अगर तुम चाहो तो इसका नॉर्मल स्ट्रक्चर भी बना सकते हो। सर नॉर्मल स्ट्रक्चर एक बार बनाकर दिखा सकते हो क्या हमें, ठीक है। चलो इसको आप फटाफट से नोट करो, इसका नॉर्मल स्ट्रक्चर मैं आपको बना देता हूं। कर लिया नोट, चलो अच्छी बात है। अच्छा इसका नॉर्मल स्ट्रक्चर देखो क्या होगा, उसके बारे में थोड़ा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जैसे जैसे कीटोन का क्या होता है, कीटोन होता है हमारा C H three C O C H three, यही होता है कीटोन ग्रुप, ठीक है। और जो अभी मैंने आपको रिएजेंट बताया था वो डी एन पी एच है ना, डी एन पी एच था ना, हाँ फिनाइल हाइड्रोजन, ठीक है। उसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं, उसका भी सिंपल सा स्ट्रक्चर हम लोग बना लेंगे। तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, दैट इज कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर रहेगा N O two group, N O two group, ठीक है। फिर यहाँ पर भी रहेगा कौन सा ग्रुप, भाई साहब चल क्यों नहीं रहा, एन ओ टू ग्रुप, ठीक है। और यहाँ पर आपका कनेक्टेड रहेगा कौन सा, that is N H N H two, N H N H N H two group, ठीक है। ये क्यों चल नहीं रहा, ये क्यों नहीं चल रहा, ओ भाई साहब क्यों नहीं चल रहा हो तुम, हाँ N H N H N H N H two group, ठीक है। अब ये कंबाइन करेगा, फॉर्मेशन किसका करेगा, तो फॉर्मेशन करेगा अगेन वही पार्ट, वही पार्ट हमारा फॉर्मेशन होगा, ठीक है। क्या ही स्ट्रक्चर बनाया है मैंने, घटिया सा।
चलो ठीक है, यहाँ पर बना देगा क्या एन ओ टू ग्रुप, ठीक है, यहाँ पर भी बनेगा क्या एन ओ टू ग्रुप, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हो कि N H, N H double bond, ठीक है, डबल बॉन्ड सी, और यहाँ पर दो आ जाएगा क्या सी एच थ्री ग्रुप, दो क्या आ जाएगा सी एच थ्री ग्रुप। तो इस टाइप से सिंपल फॉर्म में इसका जो है आंसर आप लिख सकते हो। आप ऊपर चाहो तो ऊपर वाला स्ट्रक्चर बना सकते हो, आप चाहो तो नीचे वाला, नीचे वाला भी स्ट्रक्चर आप बना सकते हो। आई होप कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में एकदम क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहो। ऑल द वेरी बेस्ट। यहाँ पर ये वाला पार्ट तो रहेगा, मैंने आपको बता रखा है, मैं हमेशा भूल जाता हूँ, फिर भूल गया था, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।